हेलो एवरीवान टरट विद एम सिंग में मैं अपने सभी व्यूवर्स का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ हमेशा की तरह मॉर्निंग में मैं आ गई हूँ आप दोनों की आज की एनर्जी लेकर और आज मेरा ये डेक लेने का बड़ा मन कर रहा था थोड़ा रोमेंटिक रोमेंटिक आज की एनर्जी निकल कर आ जाया है शायद तो देखते हैं क्या एनर्जी निकल कर आती है तो इस डेक को में करूंगी रेंडमली टू पार्ट्स में डिवाइट और हम देखेंगे आपकी एनरजी और आपके person की एनरजी कैसे रहने वाली है आज के दिन में so first क्या बात है आज मैंने कहा कि सोड़ा romantic सी एनरजी निकल कर आ जाया और यहाँ पर पहला ही card यह couple का आ गया इतने प्यारे से couple हैं और commitment का card यहाँ पर आया है और आपने notice किया होगा जब मैंने राजस्तान की वीडियो पोस्ट करी थी तो वहाँ पर जो एक तलाब था उसमें दो ऐसे ही स्वान्स आकर ऐसे ही reunite हुए थे उस वीडियो में और वो वीडियो आपने नहीं देखी होगी तो मैं इसके end screen में लगा दूँगी या आई बटन में लगा दूँगी अब जरूर से देखेगा वो भी मुझे एक divine reunion की energy दिखी थी उस दिन जो मैंने पोस्ट करी थी और उस वीडियो के पोस्ट करने के बाद कम से कम कम से कम एक हजार लोगों का reunion हुआ है मेरे चैनल पे एक हजार से ज़ादा लोगों का reunion हुआ है collectively हर वीडियो के नीचे 200 से 300 comment reunion क्या है तो ये देखी ये सब sign होते हैं कि आपके person आपसे प्यार करते हैं और वो आपके साथ reunite होने वाले हैं यहाँ पर the garden की energy है आज के दिन बहुत ही प्यारी energies लेने का मन कर रहा है मेरा पता नहीं क्यों बढ़ा अच्छा अच्छा क्या बात है intimacy वाओ लव की vibration बहुत हाई होती है यहाँ पर इसमें भी है क्या? नहीं इसमें वो vibration नहीं है इसमें है क्या वो vibration, इसमें भी नहीं है लेकिन इस card में यह जो divine energy reunite होती है तो यह एक power, harmony create करता है see the vibration, इसको कहते हैं love is the highest, love carries the highest vibration bottom की energy है the sacred woman, यहाँ पर knowledge, wisdom, spirituality divine से connection नजर आ रहा है आप में से बहुत सारे लोग आज के दिन में divine से alignment में आएंगे बहुत सारे लोग आज गव माता की सेवा करेंगे कौन कौन करेगा बताना मुझे comment section में अगर किसी ने गाए को खाना खिलाया है आज के दिन में बाहर जाकर या किसी के घर में आज के दिन में गाए आई है गव माता ने दर्शन दिये हैं या बचड़ा आया है बची आया है तो definitely यहाँ पर आपको कोई नो कोई बड़ी good news मिलने वाली है चाहे financial level पे चाहे आपके family life में बट आपको मिलने वाली है यहाँ तथास्तू की energy भी है यहाँ तथास्तू की energy है साथ ही यहाँ पर the garden की energy अगर आज के दिन में आप mother nature के साथ time spent करेंगे तो आपको कुछ vivid visions आएंगे आप 2 minute के लिए आखे बंद करेंगे तो आपको कुछ ऐसे visions आएंगे जो कि आपके आने वाले future से relate करेंगे प्लस missing energy आज के दिन में बहुत जादा strong है जिनका reunion हो चुका है हो सकता है आज के दिन में आप एक अच्छा time spent करें अपने person के साथ यहाँ पर commitment की भी energy है आप मेंसे कई सारे लोग commitment का weight कर रहे हैं और कई सारे लोगों को आज के दिन में commitment मिल सकती है आपके person की तरफ है self respect, creativity, maturity, love and bottom of the deck है luminosity यहाँ पर देखिए आपकी तरफ भी abundance आया इनकी तरफ luminosity आया मतलब आप दोनों ही abundant हो रहे हैं आप दोनों ही खुश रहरे वाले हैं एक दुसरे को mirror कर रहे हैं आपके life में growth हो रही है तो उनके life में भी growth हो रही है उनके life में growth हो आपके life में भी growth हो रही है आपके person spiritual journey में आगे बढ़ते जा रहे है यहाँ पर self respect की energy है अपने बारे में सोचेंगे अपनी self, अपनी soul और जब soul से alignment पे होंगे तो divine से alignment पे होंगे यह बात आप हमेशा याद रखिए maturity की energy है बहुत सारे लोगों के person को आज के दिन में कोई गुरू मिल सकता है या कोई ऐसे divine की तरफ से guidance मिल सकती है जो इनको life time याद रहेगी या तो ये guidance उनको divine को ड्रीम में आके देंगे या इनको किसी quotes के त्थू किसी şाharी के थू किसी notes के थू कहीं किसी image के थू कहीं न कहीं से इनको कुछ लिखा हुआ या कुछ dream में मिल सकता बहुत important guidance मिलेगे इनको, creativity की energy है, आज के दिन में बहुत सारे लोगों के person आप से communicate कर सकते हैं, क्योंकि इसके नीचे love का card है, यह आप से communicate करेंगे, क्योंकि इनकी kundalini शक्ती जागरे थो रही है, यहाँ पर clearly नजर आ रहा है, अवेकन हो रहे हैं, और आपके साथ future decide कर रहे ह तो यहाँ पर आज के दिन में collectively love से related messages आपको receive हो सकते हैं, तो इसके बाद जो बड़ी reading आईगी, उसमें हम देखेंगे कि क्या सच में messages receive होंगे आपको, so मिलते हैं बड़ी reading में, thank you so much guys, bye-bye